झारखंड में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की अवधि को एक सप्ताह के लिए और बढ़ा दिया गया है। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को बढ़ाकर अब 8 जुलाई की सुबह 6 बजे तक कर दिया गया है। वहीं से लेकर कई चीजों में फेरबदल भी किए गए हैं। अब सब जिलों में सभी दुकानें 8 बजे अपराह्न तक खुल सकेंगी। सभी सरकारी एवं निजी कार्यालय 50 प्रतिशत मानव संसाधन के साथ खुल सकेंगे। शनिवार की शाम 8 बजे से सोमवार की सुबह 6 बजे तक सभी दुकानें जैसे सब्जी, फल, किराना की दुकान सहित सब कुछ बंद रहेंगी। स्वास्थ्य सेवा से संबंधित प्रतिष्ठान और दूध के स्टोर केवल खुले रहेंगे। सिनेमा हॉल, बार, मल्टीप्लेक्स, रेस्तरां 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खुल सकेंगे। स्टेडियम, जिम और पार्क खुल सकेंगे। समस्त शैक्षणिक स्थान बंद रहेंगे। आंगनवाड़ी केंद्र बंद रहेंगे, पर लाभुकों को घर पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। 50 व्यक्ति से अधिक के इकट्ठा होने पर प्रतिबंध रहेगा। बैंकेट हॉल और सामुदायिक भवन खुल सकेंगे, परंतु 50 प्रतिशत से ज्यादा लोग एकत्रित होने पर प्रतिबंध रहेगा। धार्मिक स्थल श्रद्धालुओं के लिए बंद रहेंगे। जुलूस पर रोक अब भी जारी रहेगी। राज्य के अंदर बस परिवहन की अनुमति दी गई। अंतर्राज्यीय बस परिवहन पर रोक जारी रहेगी। पब्लिक परिवहन वाहन नियम द्वारा निर्धारित संख्या में यात्री को बैठा सकते हैं। भारत सरकार द्वारा आयोजित परीक्षा कराई जाएगी। राज्य के द्वारा कराने वाली परीक्षा स्थगित रहेंगी। मेला और प्रदर्शनी पर रोक अब भी जारी रहेगी। निजी वाहन से राज्य के अंदर एक जिले से दूसरे जिले जाने के लिए ई पास आवश्यक नहीं होगा। दूसरे राज्य से झारखंड आने के लिए या झारखंड से दूसरे राज्य जाने के लिए ई पास आवश्यक होगा। दूसरे राज्य से झारखंड आने वाले को सात दिन का होम क्वारंटीन रहना होगा। आगंतुकों की व्यापक टेस्टिंग की जाएगी। सार्वजनिक स्थान पर मास्क पहनना और सामाजिक दूरी को बनाए रखना अभी भी अनिवार्य है। आदेश के उल्लंघन की स्थिति में आपदा प्रबंधन अधिनियम की सुसंगत धारा अंतर्गत प्राथमिकी दर्ज कर कार्यवाही की जाएगी। उक्त आदेश अगले आदेश तक प्रभावी रहेगा। यदि वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल the frame talks को लाइक कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कोई भी लोग इस इंफॉर्मेशन से छूटने ना पाएं।